सब्सक्राइब करें मेरे इस यूट्यूब चैनल को और दबाएं बेल आइकन जिससे आप पाएंगे और महत्पुन एवम रोचक जैन करिया और मेरे सारे नई वीडियो नमस्कार दोस्तों भगवान आप सभी का भला करो और आपके सारे एक्षाएं एवम नकामनाय पूरी हो दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रेलेटेड महत्पुन जान करें दूंगा जैसमें सरुपत हम यहाँ पर फिंगर के अनलेसिस के वद इस पूरे पाम का अनलेस करते हुए मेरेड लाइफ, चिल्डरन, प्रमोशन, हेल्थ, वेल्थ, इन सबसे रेलेडेड महत्पुन जान करें इस वीडियो में रहेगी तो सबसे पहले यहाँ पर आते हैं फिंगर की लेंथ के विशय में तो देख पाएंगे पूरे पाम के कम परिजन में यहाँ फिंगर की लेंथ शॉर्ट है जो एक प्रकार से फास्ट डिसिजन मेकिंग हैबिट को जल्दबाजी एवं हर बड़ी को एवं जो रिजल्ट का जो वेटिंग प्रियेड होता है बहुत कम ऐसे लोगों को सहन हो पाता है कोई भी चीज की चाहत बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है और जैसे ही माइड में कोई बात आई उसको बहुत जल्दी इंप्लिमेंट कर देना इस प्रगार का नीचर भी निकल के आता है साधी साथ देखा जाए तो यहाँ पर जो लेडिल फिंगर इसकी लेंद बहुत अच्छी है क्योंकि थर्ड फिंगर के फर्स पोर के उपर तक गई हुई है तो इस करण से communication skill अच्छा रहेगा जैसे अपनी बात को बड़ी ही सरलता वासनी से दूसरों के सामने रखने वाले रहेंगे कैसे भी इसी हिचकिचाहट, घवराहट, मन के अंदर बात को दबाना इसी कोई प्रवती नहीं है जो है एक प्रकार से perfectionist वाला system देखने को मिलता है थर्ड फिंगर के लिए अच्छी है तो risk taking nature रहेगा रिस्क के लेने से कभी भी नहीं हिचकी जाएंगे और एक प्रकार से हिम्मती स्वभाव अच्छा है सोसाइटी में अच्छा status रहने के साथ सथ name, fame, respect होने के योग भी बहुत bright है और finger के उपर सिधी खड़ी रेखा भी देख पा रहा हूँ तो यहाँ पर यह आपके friendly nature को बता रहा है लेकिन इसमें एक दोश यही है कि आपका जो यहाँ पर guru का finger है बहुत जादा ही short है क्योंकि यह second finger के first pore तक जो है बहुत मुश्किल सार है बहुत ही size की short है जब इस पर अगर के योग बनते हैं तो guru आपके married life, family life के बारे में बताता है तो कही न कहीं इसमें देरी और trouble मिलने के योग जादा रहते हैं यही reason है कि आपको कहीं न कहीं married life, family life से related unsatisfaction और unstability यह दोनों रहेगा satisfy हो पाना बहुत मुश्किल रहता है और किसी न किसी वज़ा से जूजना यहाँ परशानी में always रहना पड़ता है अभी married life है लेकिन married life के पहले भी इतना आसान जीवन नहीं था आपको जो कि अभी दूसरे palm pig में मैं आपको easily show करने आला हूँ और thumb का size भी यहाँ पर short है जो बहुत जादा planning को और उनके अंदर बार-बार होना ले changes को indicate करता है चंदर का area अच्छा उभरवा है तो बोलनी की कल आची रहती है तो इस करन से जहां भी बेठेंगे जहां भी रहेंगे बहुत अच्छा माहूल create कर देंगे किसी को भी बहुत अपना immediately यह बना सकते हैं और एकदम जो है खुल करके बात करना और एकदम अच्छा विक्तितु सकरात्मक सोच यह सारी चीज़े भी देखने को मिलती है तो चंदर शाशी जब हाथ होता है अच्छा का सा उभरवा है आपका चंदर का area तो इस करन से कुछ ना कुछ जैसे creativity हमेशा देखने को मिलती है अच्छे लेखक हो सकते हैं अच्छे poet हो सकते हैं किसी ना किसी वे में अपने creation को बाहर निकाल करके नेम फिम अच्छा पा सकते हैं पाम के size के विशे में यहाँ पर चर्चा करें तो नीचे का area अत्यदी घुबरवा है लेकिन देखा जाए तो यह आपका rectangular hand है जिसके करण बोल चलगी कल अच्छी देखने को मिलती है अगेन और यहाँ पर आपका जो action zone के अलावा यहाँ पर जो inspiration zone है अच्छा develop है तो कोई भी काम करने के लिए आपके अंदर प्रेड़ना अच्छी रहेगी और उसको बहुत जल्दी implement कर देंगे इस प्रकार का nature है ज्यादा planning नहीं करते हैं इस हाफसा यहाँ पर दिख रहा है अब यहाँ पर आपके another palm pick पर आने से पहले left hand का बारे में भी आपको ज़रा इंडिकेट कर दूँ तो right hand में शुक्र माउंट इतना जादा negative नहीं है क्योंकि area अच्छा ले रहा लेकिन आड़ी रेखा सही नहीं होती यह है आपका left palm और यहाँ पर जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ वो है आपका शुक्र माउंट यहाँ पर आप देख पाएंगे तो आप देखेंगे कि शुक्र माउंट से बहुत सारी रेखा है आड़ी आड़ी जो ही रेखा है यह सारी आकर के life lane को merge हो रही है और फिर कुछ रेखा है तो भागय को भी काटते वे आगे निकल रही है जब शुक्र माउंट पर इस प्रकार की योग बनते हैं और थोड़ देर हो जाना यह सारे योग बनते हैं और खासकर बच्चे को ले करके तकलीफ थोड़ी सी ज़्यादा होती है तो शुक्र के remedies करना यहां आपके लिए ज़्यादा जरूरी हो और शुक्र की यह आड़ी रेखा आपको unnecessary worries देगा न वशक चिंता जिसका कोई मतलब भी नहीं ह इतना नहीं रहेगा लेकिन शुक्र है तो family life से related और गुरू भी यहां पर दबा हुआ है ज्यादा तो इस कारण से जो है family life को ले करके उतार चड़ाओ कई न कई बनते ही रहता है तो यही reason है यहां पर सबसे main otherwise यहां देखें तो यहां पर आपकी चंदर की भाग रेखा ज उपर progress के और निकली है तो wife और उनके घरवालों से भी अच्छा support और एक प्रकार से किसे ने किसीवे में अच्छी help मिलने की योग रहते हैं supportive line यहां पर भी चल रही है तो जब-जब trouble में रहेंगे तो दूसरों को सही होग अच्छा मिलेगा तो यह सारी चीज़ें है trouble क्या हो रही है mind line से रेखा हैं बहुत सारी नीचे को चल रही हो और यह प्रकार से island का formation बना रही है जब इस प्रकार की यूग बनते हैं तो tension, depression, anxiety यह सारी problem खुद ही खुद व्यक्ति अपने उपर लेता है तो आपको मेरे कहने का मतलब यही है कि जितना हो सके negative thinking, over thinking से work पर ध्यान दे इतना ज़्यादा thinking करना सही नहीं रहता है और यहां फ्रेद रेखा के अंत में भी नीचे को बहुत सारी रेखा आरी है जो सावसा बताती है कि आपके expectations दूसरों से जादा रहते हैं दूसरे लोग expectation पर खड़े नहीं उतर पा रहे है दुख किसको हो रहा है जो है हाला ज्यादा खराब हैं लेकिन कोई इतनी दिक्कत नहीं हो जहां तक भागी रेखा कि उसे में चर्चा करें तो रुक रुक के जरूर चल रही है लेकिन चल जरूर continuous रही है तो in future आपको progress अच्छा मिलेगा जो कि मैं अब भी आपको left palm के अलावा right palm से जो आपका active hand अब आते हैं आपके right palm पर तो यहां पर जो है गुरू परवत से start करते हुए एक एक चीज़ के बारे में महत्पुंजानकर यह आपको दूंगा तो यहां पर देखा जाए गुरू के छेतर पर तो गुरू परवत यह देखिए आपका दबा हुआ है जब गुरू परवत द दयालुपन को व्यक्त करती है तो एक प्रकर का दयावान नीचर आपका रहेगा किसी का दुख दर्द नहीं देख पाना खुछ से जितना हो सकता सहीयोग देना या फिर धर्मिक्ता को भी यह बताता है तो जो भी आपका धर्मकास्टर रिलीजन है इसका प्रितिमान सम्मा नादन प्रदन आपका अच्छा रहने वाला है और डबल सोर्स ओफर्निंग आपकी लाइफ में रहेगी यहाँ पर शनी के छेदर पर आते हैं तो शनी परवत अच्छा है तो इस करण से महनत आप अच्छी कर पाएंगे और शनी पर भी इस प्रकार की दो सीधी खड़ी र यहाँ पर जो है ओवरलेपिंग हुआ है और यह जो एज है तक्रिबन यहाँ पर निकल के आ रहा है आपके हाथ में 23-24 के एज के आसपास में 6 महीना उपर नीचे करिए क्योंकि प्रोपरली यह नहीं होता है पाम लाइन्स में थोड़ा सा उतार चड़ा हो रहता है तो यह गए टायम पिरिएड को इंडिकेट करता है यानी यह आपको 31 के बाद से सपोर्टिव लाइन साई है यानी उसी के बाद से जैसे मेरिज के बाद से एक प्रगार से अन्नोन सपोर्ट मिलना स्टार्ट हुआ है यह रेखा धन के बारे में तो बताती है लेकिन भागी को भी इसलिए ये रेखा जागरित हुई है लेकिन ये इतनी ज़ाद प्रॉमिनेट नहीं है फिर माइड लाइन के उपर से ये रेखा प्रॉमिनेट होते वे आगे बढ़ रही है और फिर एक दो रेखा और भी आ रही है शाखा और ये जो उम्र है ये 37 है 37 से 38 का मानिए और उसके बद से आपकी फेट लाइन भी अच्छी हुई है डबल लाइन होने के कारेनी सीधे इस प्रकार से शनी तक भी पहुची है जो अच्छे सैटिसफेक्शन को इंडिकेट करता है कि आप लाइफ में फूली सैटिसफाय होंगे तो कहीं न कहीं जो बेवी के भी योग है वो 37 एप्रोक्स में ही ज़्यादा शो हो रहे है दूसरी बत यहां पर सही योगी रेखा भी चल रही है एक से अत्तधिक स्टार्ट भी हुई है और ये भी जो एज है तक्रिबन 37 पर ही शो प्रोपरली हो रहा है एक ओफशूट भी इस दोरान में बहुत माइनर सा है ये आपको दिख रहा हो तो एक ओफशूट भी निकला है और यहां भी जो एज आ रही है वो आपको तक्रिबन 35-37 के एज में आ रहा है फिर एक दोरा हो रेखाने फिर कटा फिर एक ओर लाइन निकली हुई है जो एपरोक्स में आपके 40 का एज इंडिकेट कर रहा है कि इन दो उम्रों में भी किसी प्रकार का बहुत बिग अपोर्चिनेटी होगा तो इसी उम्रों में 37 & 40 के ही दर्मियान में आपको प्रमोशन भी है चैल्ड भी है और हर प्रकार का जो बेनिफिट आप अपने लाइफ में है जो ड्रीम है आपके वो सारे के सारे अचीव होने के योग है इसके अलवा सूर्य पर हम आते हैं तो सूर्य पर देख पाएंगे कि सूर्य परवत इतना जदो प्रॉमिनेंट नहीं है दबा हुआ है आदम विश्वास की कमी को ये बताता है नेतर से रेलेटेड एक प्रकार के तकलीफ को भी व्यक्त करता है और सूर्य पर माइंड लाइन के उपर से हलकल का प्रारम हुआ है तो ये बहुत अच्छा होता है क्योंकि आप जैसे लोग अपने खुद के बुद्धी विवेक के बलबुते पर जीवन में अच्छा उन्नती कर पाते हैं इसके बाद आपके ठैद रेखा के उपर से ये सूर्य रेखा गई हुई है जिसके करण आपको तक्रीबन 45 के एज के बाद में बहुत अच्छा नेम, फेम, पॉपलेरिटी या सक्सेज मिलने के चांसे ब्राइट रहेंगे और इसको एक बहुत माइनर सी बहुत हल्की से लाइनने भी काटा है तो ये पिता से रिलेशन में अन्मन, मदभेद, उच अधिकारियों से भी थोड़ा सा तनाओ एबंब अपने ही सही योगियों से थोड़ा सा डिस्टेंस प्रॉब्लम को भी व्यक्त करता है अन्सटिसफेक्शन को जॉब को लेकर के भी व्यक्त कर रहा है क्योंकि और भी अन्ने सारी रेखाए हैं और इस प्रकार से हलकी लिकी बन रही है तो ये एक प्रकार के कन्फ्यूजन को, एक प्रकार के चिंतन, सुभाओ को focus में कमी इन सब को भी व्यक्त कर रहा है तो सूर्य के remedies करना ज़्यादा ज़रूरी है growth करने के लिए mercury mount कुल मिलाकर करके ठीक है आपका और एक साथे दिग रहे खा sympathetic nature को बताता है साथे साथ आपके अंदर बोलने चालने की कला बहुत अच्छी होगे जिसके करना आप दूसरों को easily अपने और attract कर लेते होंगे और अपनी बात की हर किसी से मनवाले ने में भी आप माहिर यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं इसके अलवा यहाँ पर आपका another pumping पर आते हैं वापिस से तो यहाँ पर आप देख पाएं आपके हैद रेखा के विशे में तो हैद रेखा इस प्रकार से आपके हाथ में double line के साथ चल रही है तो emotions feelings में बार बार changes आता होगा आपके और यहाँ से फिर रेखा हैं नीचे के और भी जा रही है जो की again emotional setback के निशाने होती है यानि अपनों से ही किसे ने किसी वे में problem आना लेकिन health related जो trouble हो रही है वो यहाँ पर आपका line इस प्रकार से जो changes हुआ है इस करण से आपको 30 से लेकर के 35 के age में changes जो है life में health related जाद रहेंगे लेकिन ऐसे कोई भी डरने वाली बात नहीं है आगे चल करके सारी चीज़े यानि 37 से सही हो जाएगी और फिर ये रेखा सीधे आपके गुरू से connected हो गई है तो यह आपको धार्मिक अध्यात्मिक बनाने के साथ साथ एक प्रकार के emotional nature भी देगी क्योंकि सही होगी रेखा गुरू से connected हो गई है तो भावुकता भी जादा रहेगी दिल से जादा सोचेंगे honest और loyal nature भी यहाँ पर निकल के आता है फिर कुछ रेखा है नीजे के और भी यहाँ से जा रही है जो एक प्रकार से aggressive nature को भी बता रही है कि आपका aggression खराब रहने वाला रहेगा और इसी के दोरान में यहाँ पर देख पाए तो progress line के accordingly यहाँ पर एक triangle भी बना हुआ है जो कि अच्छा होता है जब इस प्रकार के योग बनते हैं और हलकी सी एक क्रेखा भी यहाँ पर निकली हुए जो square type of formation दे रही है जो बताते है कि 40 के बाद खुद की संपत्ती होने के योग आपके 100% available है अब यहाँ पर आते हैं mind line के विशेव में तो mind line का flow इस प्रकार से निकलते हैं आपका सीधे चल रहा है straight ही ज़्यादा mind line long नहीं है लेकिन तब भी आपके पास ग्यान अच्छा रहेगा उसका बहुत अच्छा सदुप्यों कर पाएंगे straight forward रहेंगे सीधे रूप से बातचित करना, सोचना, विचारना logical nature भी रहेगा आपका पुराने से पुराने बातों को याद रखने में भी शक्षम रहेगा और mangal से कुछ एक दो रेखाएं आगर के भी जुड़ रही है जो एक प्रकार से बहुत जादा हिम्मती सोभाओ को और एक प्रकार से बहुत जुनूनी किसमे के nature को भी व्यक्त करती है अब यहाँ पर भी अगेन आप देख पाएं तो यहाँ पर भी आपके double line चल रही है यह आपकी mind line है और इसके parallel line हो चल रही है जो एक तो double source of earning तो बताता ही है कि दो माध्यम से आप जीवन में कमाने वाले रहेंगे लेकिन अगेन यह बार बार जो है आपके विचार होते हैं उसमें बार बार उताज वढ़ाओ को भी यहाँ पर यह व्यक्त कर रहा है इसका मतलब यह होता है कि जिस चीज़ के लिए आप एक समय पर राजित है आज उसी चीज़ के लिए आपके तरफ से मना है तो यह double thinking, double mind game को भी indicate करता है और यहाँ से जो नीचे के और रेखा आती है तो यह थोड़ा सा आपको tension, depression, थोड़ी anxiety की problem को भी व्यक्त करता है और जैसे कि राहू रेखा के विशे में चर्चा करें तो उसके लिए एक पाम पिखाईए आपकी बहुत अच्छी है तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि राहू के तरफ से देखें कितनी सारी है यह जो रेखाई आ रही है, एक तो बंगल की रेखाई है फिर यह जो रेखाई है, यह राहू वाली है और यह जितनी है आपके fate line और mind line पर ज़्यादा अफ़ेक कर रही है तो जीवन इतना आसान आपके रहा नहीं है, जितना बाहरी दुनिया को दिखता है बहुत trouble में और बहुत ज़्यादा उतार चड़ाओ भी है भागे में भी बहुत ज़्यादा कमजोरी को यह बताता है कि बार बार losses को और कुछ बहुत अच्छा कुछ मिलते मिलते भी जैसे रह जाना एक प्रकार से भ्रहम को की बेफिजूल की भागदोड और टेंशन और यही क्या कर रहा है कि यह heart line को भी यहाँ पर हलका टच कर रहा है जब इस प्रकार के योग बनते हैं तो life में जिसे बिमारी भी रहती है लेकिन उसका properly जड़ पता नहीं चल पाता है कि बिमारी का असलियत में problem क्या है तो यह सारे योग रहते हैं तो यह कब तक है आपका रहू का है जो यह सारा योग चल रहा है फिर उसके आद शुक्र से भी यह रेखा आ रही है तो यह family life से related tension दे रही है जो कि हो ही रहा है आपको तो इन सबसे छुटकारा कम मिल रही है जो last only problem है यहाँ जो age निकल के आ रहा है यह approximately 40 ही यहाँ पर indicate हो रहा है कि 40 के age में last जो है travel जो है mainly रहेगा और उसके बाद में आपके यहाँ पर life में अच्छी progress growth देखने को मिल रही है जो कि यहाँ से मैं आपको show करता हूँ यह देखे आप उसके बाद से यह जब last line गई है उसके बाद से progress और अच्छा होने लग गया और life line नेकदम सुधर गई है फिर एक और बहुत अच्छी mercury line निकली हुई है जिसके करण व्यापार में आने की योग और व्यापार से उन्नती के योगों को यह बता रहा है इसके बाद यहाँ पर एक रेखा फिर नीचे के और भी गई है जो विदेश यात्रा का सूचक होता है और उसके बाद फिर यह line सीधे निकल के बाच्छी खासी चल रही है केतुपड विभाजित भी हुई है तो उस करण से आपका traveling भी अच्छा रहेगा तो इस प्रकर का पूरा life का आपका formation है तो डरने वाली कोई बात नहीं में remedies आपको के राहो के और शुक्र के वर्ट से पर दूँगा जिसके करण benefit आपको अच्छे मिलने वाले रहेंगे मंगल की चर्जा करें तो आप ये बात ध्यान रखे कि जितना हो सके जल्दबाजी और हरबड़ी में किया गया काम दूसरा गुस्से में किया गया काम तीसरा किसी भी चीज़ को लेकर हाइपर नहीं होना ये सारी चीज़ों का तीन चीज़ों का मेनली ध्यान रखना है तो आपको जो है अधिकतर प्रॉब्लम में इसे ही डिजॉल यानि खतम हो जाएगी सही होगी रेखा अच्छी चल रही है तो सपोर्ट सिस्टम स्टार्ट हो गया है लाइफ में तो अब जो है जादो कुछ तकलिफ नहीं रहेगी एक च्छा मनो कामनाई भी पूरी होगी चंदरी की भी रेखा यहाँ पर जूड़ी है आकर के जो अच्छे ग्रोथ को सक्सेस को बर्थ प्लेस से दूर होने वाले उन्नती को व्यक्त करती है और शुक्र की चर्चा करें तो शुक्र आपका अच्छा है थोड़ी कामुकत जादा रह सकती है लेकिन जैसे लग्जीरिस लाइफ और अच्छा दिखावटी चीज़े साहित्य प्रेम घुमना फिरना एशो आराम यह सारी चीज़े लाइफ में हैं आपके थोड़ी जो आड़ी रेखा ही है अननेसेसरीज वरी जो आपके लेफ्ट पाम से इंडिगेट हुआ है अनावशक चिंता थोड़ा बचें इससे और शुक्र की इस प्रकार के आने वाली रेखा जो चंदर पर थोड़ा जुक रही है इसे वियालाइसा वियाक आ जादो जो एक प्रकार के एडिक्शन को भी इंडिगेट कर रहा है यहां से उपर के और निकलना वाली यह इसारी के शारी रेखा हैं आपको जो है विबिमारी में होना वाले सुधार को व्यक्त करती है क्योंकि यह Health Improvement Line होती है दूसरा बिजनस में आने के योग और बिजनस से होना वाले Progress के योग भी अच्छे हैं wealth की आपने बात की थी wealth आपका अच्छा रहेगा money अच्छा रहेगा लेकिन money रुख पाना थोड़ा मुश्किल रहेगा क्योंकि थोड़ा सा